हेलो गईस मेरे नाम है गगन और आप देखरें गेक टेक गईस आज किस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको नहीं पता कि आप सोपसी एप में अपने बैंक अकाउंट के डेटेल कैसा एड़ कर सकते हैं तो आज किस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बैंक अ पैसे earn करते हैं यानि कि इससे पैसे कमाते हैं तो जो उसकी commission बगेरा होती है या referral amount जो भी आपको मिलता है वो सब आपके bank account में आता है तो इसलिए दोस्तों bank account aid करना बहुत जरूरी है आप bank account aid नहीं करेंगे तो आपको refund भी नहीं आएगा आपका और आपकी जो भी commission जो भी earning करनेंगे वो भी आपको नहीं मिलेगी तो अक्सर मुझे काफी लोग comments करके मुझे से यही बोल रहे हैं कि हम bank account detail कैसे aid करें उनको काफी problem आ रही है bank account aid करने में तो आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको पूरा process बताऊंगा तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं वीडियो स्टार्ट करने चे पहले दोस्तों आप सभी से एक छोटी से request करूँगा कि अगर आपने अभी तक इस वीडियो को like नहीं किया है तो सबसे पहले वीडियो को like कर दीजिए और दोस्तों चैनल पर नए हैं तो please हमारे चैनल को subscribe कर लीजिए तो सबसे पहले आप इस button पर click करेंगे तो यहाँ पर आपको एक option देखने के लिए मिलेगा my bank account तो यह आप देखेंगे दूसरे number पर आपने इस पर click करना है जब दोस्तों आप इस पर click करेंगे तो यहाँ पर आपको add account का एक button दिखाई देगा नीले गलर का इसमें आपको देखने के आपना होगा तो अगर आपने अभी अपना name, address और pin code, city वगेरा नहीं डाला है तो यहाँ पर आपको इडालना पड़ेगा billing address उसके बाद आपको next process क्या है देखने के लिए मिलेगा मैं आपको दिखाता हूँ तो दोस्तों अभी आप screen पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पर address इंटर कर दिया है और pin number भी डाल दिया है मैंने मेरे area का जो pin code है वो भी इंटर कर दिया है उसके बाद जैसे आप pin number डालेंगे automatically city और जो वो state है आपका automatically उसको उठा लेगा यहाँ पर खुदी fill हो जाएगा वो यहाँ पर उसके बाद दोस्तों आपने save and continue वाले बिटन प लगी हैं तो तीन सीज़े ही आपको bank account number दो बार इंटर करना है यानि कि चारो कोलम में आपको detail इंटर करना है उसके बाद दोस्तों आप save बाले बिटन पर click करेंगे तो यहाँ पर आपको एक रुपे की transaction यानि कि एक रुपा receive होगा आपके bank account में वो क्यों receive होगा दोस्तो क्योंकि bank account verify की जाती है एक रुपा आपको मिल जाएगा तो आप sure हो जाएगे कि आपने जो bank account detail इंटर की है वो एकड़म correct है यह आप देखेंगे उपर लिखा भी है we will deposit rupees one to your account to help us verify these details ठीके दोस्तों यानि कि आपके account में एक रुपे की transaction की जाएगा आपके account में एक रुप account number आएगा फिर दुबारा यहां पर account number और यहां पर IFSC code तो यह चारों चीज़ा आपने डाल लेनी है उसके बाद आप सेब बाले बिटन पर क्लिक करना है तो मैं अभी detail डाल लेता हूं यहां पर उसके बाद आगेगा process आपको दिखाता हूं तो दोस्तों स्क्रीन पर आप अपनी bank account detail यहां पर इंटर कर लिए इसमें add कर दिए इस तरीके से दोस्तों आपने भी अपनी bank account detail इंटर करनी है उसके बाद सेब बाले बिटन पर क्लिक करना है जैसी दोस्तों आप सेब बाले बिटन पर क्लिक करेंगे यहां पर दिखाएगा verification pending तो यह verification pending है तो यहां पर जो आपके account में एक रुपा आएगा यह उस चीज को verify करेंगे जब यहाँ पर bank account detail verify दिखा देगा यह तो अभी यहाँ पर लिखा रहा verification pending तो दोस्तो अभी आप देख सकते हैं screen पर यहाँ पर लिखा आगया account verified यानि कि जो एक रुपे की transaction थी वो मुझे received हो गई है और इनके तरप से भी account verify उन्होंने कर लिया है और यहाँ पर हमें मेरी bank account detail show ही कर दिये तो इस तरीके से दोस्तो आपने अपनी bank account detail add कर लेना है अगर दोस्तो आप अपनी bank account detail जो आपने add की है आप उसको delete करना चाहते हैं उसके बाद आपकी bank account detail इस shop see app में add हो जाएगे और आपका जो भी refund या जो भी earning होगी वो आपके account में आ जाएगा तो दोस्तो आशा करता हूँ कि आज कि इस वीडियो में जो कुछ ही मैंने आपको बताया आपको सब कुछ इजली समझ आ गया होगा और दोस्तो आपको इस वीडियो से काफी help मिली होगी दोस्तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को like कर दीजे और दोस्तो चैनल पर नए है तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe कर लीजिए तो चली दोस्तो मिलते है नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई